तरफ हम इस प्लास्टिक की पन्नियों को कचरा मानते हैं, इसे हम नुकसानदायक समझते हैं। बार बार हमें बताया जाता है कि ये गलती नहीं, सड़ती नहीं, जल्दी घुलती नहीं धरती में। दूसरी तरफ हमें ऐसे सस्टेनेबल प्लास्टिक की ज़रूरत है जो सालों साल चलें, सैकड़ों साल चलें, पीढ़ियों तक चलें, क्योंकि हमें बहुत से निर्माण प्लास्टिक से करने होते हैं। ये पाइपें, ये खेती, ये सारी व्यवस्था, स्प्रिंकलर सब कुछ प्लास्टिक की है। खेती में लगी हुई सारी पाइपें प्लास्टिक की हैं। आप जो हरी भरी खेती देख रहे हैं ये सब प्लास्टिक की ही देन है। प्लास्टिक की बोरी में खाद आती है, प्लास्टिक की बोरी में अनाज जाते हैं। अब ये देखिए, ये सारी व्यवस्था प्लास्टिक की है, सब कुछ प्लास्टिक है और इसी के बूते किसानों की ज़िंदगी आगे बढ़ रही है, देश की प्रगति हो रही है। हम इसे कितना रोकें, लेकिन हमें ये समझना होगा, इससे खेती होगी। कुछ लोग इसमें कहते हैं कि प्लास्टिक पेपर की मल्चिंग कीजिए, घास नहीं उगेगी। तो किसान तो थोड़ा भोला होता है, जो समझ में आए कर दिया, या पैसे की कमी समझिए। पराली रखे हुए हैं सब्जियों की खेती में मल्चिंग के लिए, नेचुरल मल्चिंग के लिए पराली का प्रयोग करेंगे, लेकिन हम प्लास्टिक को ज़िंदगी से नकार नहीं सकते। ये बहुत ही उपयोगी वस्तु है। जिसने भी ईजाद किया प्लास्टिक का, उसे कोटि कोटि नमन। ऐसे ही सस्टेनेबल प्लास्टिक बनते रहें ताकि किसानों को कोई समस्या न हो। एक बार लगाए और बार बार उसका लाभ उठाए। जय हिंद साथियों, आप हमारे चैनल से जुड़िए और सुंदर सुंदर चीज़ें देखिए। खेती बाड़ी में प्लास्टिक ने एक नई क्रांति लाई है, इसका उपयोग कीजिए और देश और समाज को एक नई दिशा दीजिए। जय हिंद साथियों।